तो अगर आपको टमाटर का टैंगी टेस्ट पसंद आता है तो चलिए आज की हमारी रेसिपी टमाटर से बनने वाली है टमाटर के पापड़। और ये पापड़ आप vrat में भी बना सकते हैं। अगर आप vrat में टमाटर खाते हैं तो आप vrat में भी इसे बना सकते हैं या फिर किसी फेस्टिवल में भी बनाकर तैयार कर सकते हैं। बहुत ज़्यादा अच्छे दिखते भी हैं क्योंकि ये लाल लाल से कलरफुल और खाने में भी बहुत tasty लगते हैं। तो चलिए पूरी वीडियो को एंड तक ज़रूर से देखिएगा और आपको ये रेसिपी कैसी लगी हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। साथ ही वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें। और अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से कर लीजिए और एक छोटी सी घंटी आएगी उसे भी ज़रूर दबाकर ऑल पे क्लिक कीजिएगा, जिससे कि रोज़ की नई नई वीडियो के नोटिफिकेशंस आपको मिलते रहेंगे। चलिए शुरू करते हैं बनाना। तो यहाँ पर मैंने चार टमाटर लिए हुए हैं, बिल्कुल पके हुए लाल टमाटर का यूज़ करना है हमें और इसे मैंने अच्छी तरीके से वॉश कर लिया है। चलिए अब इनको बारीक बारीक काट लेते हैं। तो यहाँ पर इसे सिर्फ और सिर्फ रफली चॉप करना है क्योंकि हम इसको पीसने वाले हैं। टमाटर को काटने के बाद डाल देंगे मिक्सचर ग्राइंडर जार के अंदर और इसमें बिना पानी डाले बहुत ही बारीक सा प्योरी बना लेंगे। तो चलिए इसको पीस लेते हैं। यहाँ पर मैंने टमाटर को पीस लिया है, बहुत ही बारीक सा पेस्ट देख सकते हैं। लेकिन ये अभी तैयार नहीं है, इसको हमें छानना होगा क्योंकि जो छिलके और बीज होते हैं ना वो यहाँ पर इसमें अच्छे से पीसते नहीं हैं, तो उसको ज़रूर से निकाल लीजिएगा, नहीं तो पापड़ आपके अच्छे नहीं दिखेंगे। तो चलिए इसको छान लेते हैं। किसी भी छन्नी का यूज़ कर सकते हैं और अच्छे से इनको छान लीजिए ताकि छिलके और बीज निकल जाए। ये देखिए कितने सारे छिलके और बीज हैं ना जो पीसे नहीं हैं, तो इनको हटा लेते हैं और ये हमारा बहुत ही स्मूथ सा पल्प तैयार हो गया है। देखिए इसको भी रख लीजिए साइड में और सेम जार में हम डालेंगे साबूदाना। यहाँ पर देखिए मैंने एक कप साबूदाने को मैंने भिगो कर लिया था। आप कोई से भी साबूदाने का यूज़ कर सकते हैं, बड़ा छोटा कुछ भी। अच्छी तरीके से दो तीन घंटे भीगने रख दीजिए, ये बढ़िया से फूल जाते हैं और साइज़ में भी डबल हो जाते हैं। ये देखिए अगर आप हाथों से मैश करेंगे ना तो आराम से ये मैश होने चाहिए, इतना बढ़िया से फूले हुए होने चाहिए। तो चलिए इसको भी हम डाल देंगे मिक्सर ग्राइंडर जार के अंदर और इन्हें भी हल्का कोर्सली ग्राइंड करना है, थोड़ा सा दरदरा ही रखना है। तो मैं यहाँ पर सेम ग्राइंडर जार का यूज़ कर रही हूँ क्योंकि टमाटर के साथ ही हम इसे बनाने वाले हैं, तो इसे वॉश करने की ज़रूरत नहीं है। और लीजिए हमारा ये साबूदाने का पेस्ट भी तैयार हो गया है। थोड़ा सा मैंने दरदरा रखा हुआ है, यानी कोर्सली ग्राइंड करना है इसे, बहुत बारीक नहीं करना है। चलिए अब हम इसको डाल देंगे टमाटर वाले पेस्ट के साथ, यानी उसी बोल में डालेंगे जिसमें हमने टमाटर का पेस्ट बनाकर रखा हुआ था ना। आप चाहें तो साबूदाने की जगह पर आलू ले सकते हैं अगर आप vrat के लिए बनाना चाहते हैं तो, या फिर आप चावल का आटा सूजी भी यूज़ कर सकते हैं अगर बिना vrat के बना रहे हैं तो। तो यहाँ पर साबूदाने को मैंने टमाटर के साथ मिक्स कर लेना है अच्छी तरीके से, बिल्कुल भी गुठलियाँ नहीं होनी चाहिए, एकदम अच्छी तरीके से इनको मैश कीजिएगा। और टमाटर और साबूदाने को एक साथ बिल्कुल मत पीसिएगा भूल करके भी, क्योंकि क्या होता है टमाटर अच्छे से पीसेंगे नहीं और फिर साबूदाना अगर छानने बैठेंगे ना तो छानेगा भी नहीं। चलिए अब इसमें थोड़ा सा नमक डाल देते हैं। तो नमक ज़्यादा मत डालिएगा, बिल्कुल आधी छोटी चम्मच के आसपास डालिएगा, नहीं तो ज़्यादा नमक हो डाल देने से जब ये पापड़ पुराने होते जाते हैं तो उसका टेस्ट बहुत ही ज़्यादा ख़राब होने लगता है।
आधी छोटी चम्मच के आसपास डाल देंगे ज़ीरा। आप ज़ीरे की जगह पर और भी चीज़ें ले सकते हैं। यहाँ पर टमाटर का टैंगी टेस्ट बढ़ाने के लिए मैं ले रही हूँ टमाटर का पाउडर। मैंने रिसेंटली ये वीडियो बनाकर शेयर किया हुआ है टमाटर का पाउडर घर पर कैसे बनाएं। आप वहाँ से देख जाकर वीडियो देख सकते हैं या फिर आप बाज़ार का भी ले सकते हैं और ये पूरी तरीके से ऑप्शनल है। आधी छोटी चम्मच ये टमाटर का पाउडर डाल देने से इसका टेस्ट और ज़्यादा बढ़ जाता है। तो इसको डालकर आप अच्छे से मिलाएंगे। अगर आपको पापड़ का बिल्कुल रेड कलर पसंद है तो आप इसमें एक पिंच के आसपास फूड कलर भी डाल सकते हैं या फिर बीट रूट का जूस भी एक चम्मच डाल सकते हैं, जिससे कि इसका कलर और ज़्यादा डार्क हो जाएगा। हम यहाँ पर कलर ऐड नहीं करेंगे क्योंकि ये लाइट कलर ज़्यादा अच्छे रहते हैं, सूखने के बाद थोड़े से ही ज़्यादा पिंक जैसे हो जाते हैं। अब इसमें डालेंगे पानी। तो यहाँ पर तीन कप के आसपास पानी ऐड करेंगे ताकि जो मिक्सचर है वो हल्का सा पतला हो जाए। तो कप से नाप कर हम यहाँ पर तीन कप पानी डाल देंगे क्योंकि बहुत ज़्यादा पतला नहीं करना इसे, इसलिए नाप कर पानी डालिएगा और अच्छी तरीके से मिक्स कर लीजिएगा क्योंकि हम इसे अब पकाने वाले हैं। तो ये तीसरा कप पानी भी हम इसमें ऐड कर ले रहे हैं, ये लीजिए। और मिक्सचर देख सकते हैं काफ़ी पतला हो गया है, ये देखिए। चलिए अब हम इसको डालेंगे किसी भी भारी तले वाले बर्तन में जिसमें ये गाढ़ा हो सके और बढ़िया से कुक हो सके, ताकि टमाटर और साबूदाने बढ़िया से पक जाएं और थोड़े से ट्रांसपेरेंट हो जाए। तो मैंने यहाँ पर कुकर लिया हुआ है और कुकर में ही हम ये सारा मिक्सचर डाल देंगे और इसे हम मीडियम से लो फ्लेम के बीच में रखकर अच्छे तरीके से पकाएंगे। लगातार थोड़ा थोड़ा रह रह के चलाते रहिएगा, नहीं तो साबूदाना क्या होता है बर्तन में चिपकने लगता है। और इसे मीडियम फ्लेम पे ही पकाना है ताकि ये थोड़े से शाइनी से हो जाए और ट्रांसलूसेंट हो जाए। चलिए ढक्कन लगा देते हैं, थोड़ी देर उबलने देते हैं इन्हें। लगभग दो से तीन मिनट हो चुके हैं और ये हमारा टमाटर और साबूदाने का जो मिक्सचर है वो हल्का हल्का सा ट्रांसलूसेंट होने लगा है। इसे हमें ज़्यादा देर पकाने की ज़रूरत नहीं है और बहुत गाढ़ा करने की भी ज़रूरत नहीं है। ये बहुत ही जल्दी से गाढ़े हो जाते हैं, इसलिए लगभग पाँच से सात मिनट ही हमें इनको पकाना है। तो अब ढक्कन लगाने की ज़रूरत नहीं है, इस तरीके से लगातार चलाते रहें। जब इसमें बबल्स ना आने लगे तब तक हम इन्हें पकाना है। और ये आप देखेंगे जब आप कलछी से इस तरीके से गिराएं तो कलछी पूरी तरीके से साफ-साफ दिखनी चाहिए, एकदम वैसा हो जाना चाहिए। तो इसी तरीके से हम इनको पका लेंगे एक से दो मिनट और। और देखिए इसमें आराम से बबल्स आ रहे हैं ना, ये उछड़ने लग रहे हैं। तो इस सेफ्टी के लिए आप ढक्कन इस तरीके से रख लीजिए, नहीं तो ये जो बबल्स हैं ना वो आपके ऊपर आ जाएंगे। तो केयरफुली इसको करें। चलिए अब गैस का फ्लेम बंद कर देते हैं और ये देखिए कितने ट्रांसलूसेंट से हो गए ना, एकदम ऐसी कंसिस्टेंसी होनी चाहिए पापड़ बनाने के लिए। तो ये बिल्कुल तैयार है। इनको अब ढक्कन लगा कर रख देते हैं और पूरी तरीके से ठंडा होने देते हैं, फिर हम पापड़ बनाएंगे। क्योंकि किसी भी चीज़ पर आप गरम-गरम डालेंगे ना तो वो उसका केमिकल खींच लेगा, या फिर प्लास्टिक की सीट ले रहे हैं तो उस पर भी ये रिएक्शन करेगा। इसलिए पूरी तरीके से ठंडा होने के बाद प्लास्टिक की सीट पर डालें। आप अगर कपड़े पर इसे डाल रहे हैं तो डाल सकते हैं गरम-गरम या हल्का गरम में भी।
चलिए अब देखिए मैंने यहाँ पर प्लास्टिक की सीट ली हुई है और छोटे छोटे मैं यहाँ पर पापड़ बना रही हूँ। साइज़ आप अपने हिसाब से बड़े छोटे जैसे आपको अच्छा लगे वो आप कर सकते हैं। और यहाँ पर मैंने छोटे छोटे प्लास्टिक की सीट ली हुई है जिस पर हम एक जगह पापड़ बनाएंगे और वापस से सारे पापड़ को ले जाकर वहाँ रखेंगे जहाँ अच्छी खासी मात्रा में हवा आती हो, या फिर आप इसे धूप में भी रख सकते हैं। अगर धूप में रखेंगे ना तो एक दिन इसके लिए काफ़ी है। अगर पंखे के नीचे रखना चाहते हैं तो पूरी रात भर छोड़ दीजिए, सुबह आप देखेंगे कि आराम से बहुत अच्छे तरीके से चिपक जाएगा प्लास्टिक की सीट पर और आसानी से निकल भी जाते हैं। और इसे हमें प्लास्टिक की सीट से छुड़ाने की भी ज़रूरत नहीं है। पूरी तरीके से सूखने के बाद देखिए कुछ इस तरीके से हो जाते हैं ये। ये देखिए, और प्लास्टिक की सीट पर छुड़ाने की ज़रूरत नहीं है। इस तरीके से प्लास्टिक की सीट को खींचेंगे और ये पापड़ खुद ब खुद प्लास्टिक की सीट से बाहर निकल जाते हैं। देखिए लग रहा है ना बहुत ही अच्छे और बहुत ही क्रिस्प। मैंने इसे धूप में नहीं सुखाया है, हवा में ही सुखाया है पंखे के नीचे। अगर आप पॉसिबल हो तो आप धूप में दिखा लीजिए, जिससे कि बहुत ही जल्दी से क्रिस्प हो जाएंगे और आपको ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा। तो चलिए सारे पापड़ हम निकाल कर तैयार करते हैं, फिर हम इन्हें तलेंगे। अगर आप पापड़ की और भी रेसिपीज़ देखना चाहते हैं तो मैंने वीडियो के नीचे लिंक दिया हुआ है। बहुत ही नए नए तरीके से और आसानी से आप घर पर पापड़ बना सकते हैं और एकदम इंस्टेंटली, एकदम कम चीज़ों से, और साल भर के लिए स्टोर भी कर सकते हैं बिना धूप के। चलिए ये सारे पापड़ मैं एयर टाइट बॉक्स में रख लेती हूँ और ये जो पापड़ है ना आराम से एक साल चलते हैं। आपको ना तो बीच में धूप लगाने की ज़रूरत है और ज़्यादा कुछ भी करने की ज़रूरत नहीं है। सिर्फ और सिर्फ आप जिपलॉक बैग में या फिर डब्बे में भर कर रख दीजिए, साल भर चलाइए। जब आपका मन करे इसे निकालिए, फ्राई कीजिए या फिर बेक कीजिए और फिर खाइए। तो कैसी लगी आपको रेसिपी ज़रूर से बताइएगा। देख सकते हैं जो पापड़ का कलर है कितना बढ़िया लाल कलर आया है और टेस्ट भी इसका बहुत ही टैंगी है। कलर देखिए कितने अच्छे लग रहे हैं ये। चलिए हम कुछ पापड़ आपको तल कर दिखाते हैं। तो तेल मैंने बिल्कुल हाई हीट पर गर्म किया है और देखिए पापड़ अपनी साइज़ से दुगने साइज़ के हो जाते हैं। देख रहे हैं, मैंने इसमें सोडा वगैरह का यूज़ नहीं किया था। अगर आपको और भी ज़्यादा बड़े बड़े साइज़ के पापड़ चाहिए तो आप एक पिंच बैटर में सोडा डाल दीजिएगा, जिससे कि आपका पापड़ और ज़्यादा बड़े बड़े बनेंगे। लेकिन क्रिस्पी ये बहुत ज़्यादा बनते हैं बिना सोडा वगैरह डाले ही। देखिए कुक होने के बाद ये थोड़े से हल्के ऑरेंज कलर में हो जाते हैं, क्योंकि हमने इसमें फूड कलर नहीं डाला था। अगर आप फूड कलर डालते तो ये पूरी तरीके से लाल होते कुक होने के बाद भी। देख सकते हैं कितने क्रिस्प हैं ये। देखा आपने कितने क्रिस्प बने हैं। तो अगर आप इसे vrat में बनाना चाहते हैं तो सफ़ेद नमक की जगह पर सेंधा नमक का यूज़ कीजिए और ये पापड़ हमारे तैयार हो जाएंगे। कैसी लगी रेसिपी ज़रूर से ट्राई कीजिएगा। आप मुझे यूट्यूब के अलावा Facebook- और Instagram पर भी फॉलो कर सकते हैं। लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, साथ ही ढेर सारी रेसिपीज़ के भी लिंक दिए हैं, जाकर ज़रूर से ट्राई कीजिए। चलिए फिर मुलाकात होगी आपसे अगली एक नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए take care and bye bye.